हेलो 42, अभिवादन आपका xzimer के इस दूसरे भाग के अर्थराइटिस के वीडियो में। और आज के इस वीडियो से आप जानेंगे विभिन्न उपचार के तरीकों के बारे में, जैसे अर्थराइटिस का एलोपैथिक, आयुर्वेदिक और होम्योपैथिक उपचार क्या है। इसके अलावा और भी बहुत कुछ है आज आपके लिए इस वीडियो में। इस वीडियो को अच्छी तरह समझने के लिए वीडियो का पहला भाग जरूर देखिएगा, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध है, जिसमें हमने विस्तार से बताया है अर्थराइटिस के कारण और लक्षणों के बारे में। लेकिन अगर किसी को अर्थराइटिस हो गया है तो आपको क्या करना चाहिए, आइए अब इस बारे में बात करते हैं। अर्थराइटिस हो जाने के बाद फिजियोथेरेपी बहुत फायदेमंद होती है। जोड़ों की समस्या में फिजियोथेरेपी काफ़ी असरदार है। यहाँ तक कि हल्की दिक्कत होने पर अगर आप फिजियोथेरेपी करा लेते हैं तो बीमारी नहीं बढ़ेगी। बेहतर रहेगा कि जब तक दर्द है तब तक फिजियोथेरेपी कराएं, फिर खुद ही एक्सरसाइज करें। फिजियोथेरेपिस्ट एनर्जी कंजर्वेशन तकनीक यानी किसी भी काम को सही तरीके से करने का आपको तरीका बताते हैं, जैसे कि बैग कैसे उठाना है, चलना कैसे है इत्यादि। दरअसल वजन को हमेशा सेंटर ऑफ ग्रेविटी के पास होना चाहिए। हम लोग अक्सर भारी बैग हाथ में उठा लेते हैं, जबकि विदेशी पिट्ठू बैग यूज करते हैं। पिट्ठू बैग से वजन का लोड पूरे शरीर पर रहता है, ना कि सिर्फ हाथों पर। इसके अलावा जो दूसरी चीज आपको करनी है वह है जॉइंट्स पे ज्यादा जोर न डालें। अर्थराइटिस होने के बाद शरीर के किसी एक हिस्से या जॉइंट्स पर जोर डालने वाली एक्टिविटी से बचें, जैसे कि एक हाथ से सूटकेस उठाना या कलाई का पूरा वजन डालकर उठाना। इसी तरह किसी भी जगह ज्वाइंट को एंड रेंज तक बिल्कुल ना मोड़ें, जैसे कि उंगलियों के सहारे बाल्टी उठाना या जोर से कपड़े निचोड़ना या टैप को पूरा जोर लगाकर बंद करना इत्यादि। सीढ़ियां चढ़ते समय ध्यान रखें कि जिस पैर में दर्द कम है उसे पहले रखें, जबकि सीढ़ियां उतरते हुए ज्यादा दर्द वाले पैर को पहले रखें। इसके अलावा जो तीसरी चीज है वह है इंडियन टॉयलेट को यूज करने से बचें। इंडियन स्टाइल के टॉयलेट यूज ना करें, इससे घुटनों पर ज्यादा जोर पड़ता है। इसके साथ ही चौकड़ी मारकर ना बैठें। सीढ़ियों का इस्तेमाल भी ना करें तो अर्थराइटिस में अच्छा ही रहेगा। और जो चौथी चीज आप कर सकते हैं वो है मूवमेंट करते रहें। एक ही पोजीशन में लगातार ना बैठें, बीच-बीच में मूवमेंट करते रहें। घुटनों को मोड़ना बिल्कुल ही बंद ना करें। थोड़ा बहुत मोड़ना भी जरूरी है। अगर हमेशा कुर्सी पर ही बैठे रहेंगे तो आगे चलकर घुटना मुड़ ही नहीं पाएगा। लेकिन किसी भी हिस्से पर ज्यादा प्रेशर न डालें, मसलन डांस, रस्सी कूदने जैसी एक्टिविटी से परहेज करें।
और जो पांचवी चीज़ आप कर सकते हैं वो है पेन किलर से परहेज करें। अगर शरीर में दर्द है तो शरीर बता रहा है कि कुछ दिक्कत है। हम अक्सर पेन किलर लेकर उसे चुप कराने की कोशिश करते हैं, इससे अंदर ही अंदर तकलीफ बढ़ जाती है। ऐसे में जहां तकलीफ है उसे दूर करने की कोशिश करें। मसलन अगर मसल्स वीक हैं या बहुत ज़्यादा स्ट्रेन है या वजन कम करना है, पेन किलर लीवर को बुरी तरह नुकसान पहुंचाता है, इसलिए बहुत ज़रूरी हो तो कभी-कभार आप पैरासीटामोल ले सकते हैं। और फैटी लीवर के बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारा पिछला वीडियो भी देख सकते हैं, जिसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध है। और जो छठवीं चीज़ आपको करनी है वो है ठंड से बचाव करना है। सर्दियों में अर्थराइटिस के मरीज का ज़्यादा ख्याल रखें, खासकर गठिया वाले मरीजों का। ठंडे पानी के बजाय हल्के गुनगुने पानी से नहाएं, घुटने और दूसरे जोड़ों को ढककर रखें, एसी ना यूज़ करें या कमरा ठंडा होने पर बंद कर दें। और जो सातवीं चीज़ आपको करनी चाहिए वो है मालिश। जोड़ों की मालिश किसी भी तेल से आप कर सकते हैं। मालिश हल्के हाथ से करें, साथ ही स्टीम बाथ या गर्म पानी से सिकाई भी फायदेमंद है। दिन में दो बार 15-15 मिनट के लिए मालिश और सिकाई कर सकते हैं। अगर घुटना बहुत सूज गया है या लाल हो गया है तो शुरुआती 24 घंटे में बर्फ से सिकाई कर सकते हैं। दरअसल मालिश और सिकाई से उस एरिया में खून का दौरा बढ़ जाता है, जिससे फौरी राहत मिलती है। और आठवीं चीज जो आपको करनी है वह है एक्सरसाइज। एक्सरसाइज जरूर करें। ब्रिस्क वॉक, साइकिलिंग और स्विमिंग आपको करना चाहिए। योग और स्ट्रेचिंग भी आप जरूर करें, लेकिन जमीन पर बैठने वाले योगासन ना करें, जैसे कि वज्रासन इत्यादि। और नौवीं चीज जो आपको करनी है वो है लोकल सपोर्ट यूज करें। अगर दर्द है तो नी कैप या एल्बो कैप आप यूज कर सकते हैं, लेकिन साथ एक्सरसाइज भी जरूर करें। इन्हें भी लगातार यूज ना करें, वरना मसल्स को इनकी आदत पड़ जाएगी। और जो दसवीं चीज है वो है आपको अपने खाने का ख्याल रखना है। लहसुन, अदरक, हल्दी, aloe vera, green tea, flax seed, बादाम, अखरोट, लौंग, सौंठ आदि को अपने भोजन में शामिल करें। विटामिन सी घुटनों के लिए अच्छा है। इसके अलावा 40 साल की उम्र के बाद मल्टीविटामिन भी लें, जबकि ठंडी चीजें जैसे दही, आइसक्रीम और ठंडा खाना न खाएं। इसी तरह अगर यूरिक एसिड वाला अर्थराइटिस है तो प्रोटीन बेहद कम खाएं, साथ ही गैस बनाने वाली चीजें जैसे कि कच्चा सलाद, ब्रेड आदि कम खाएं। चीनी, सॉफ्ट ड्रिंक, टमाटर आदि भी यूरिक एसिड बढ़ा सकते हैं, इनसे परहेज करें। और यूरिक एसिड में कैसा होना चाहिए आपका खान पान, इसके लिए आप हमारा पिछला वीडियो भी देख सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध है। और आइए अब जानते हैं अर्थराइटिस का इलाज कैसे होता है।
एलोपैथिक में अर्थराइटिस के इलाज के चार स्टेज होते हैं। हर स्टेज के मुताबिक इलाज होता है। मोटे तौर पर एक्सरसाइज के साथ साथ विभिन्न तरीकों से इलाज किया जाता है, जैसे सप्लीमेंट के साथ पहले स्टेज का इलाज होता है। घुटनों में घिसावट है तो कुछ महीने ग्लूकोसामाइन ले सकते हैं। यह एक डाइट सप्लीमेंट है। यह केमिस्ट के यहाँ आसानी से मिल जाता है और कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता। फिर भी डॉक्टर से पूछकर ही इसका सेवन करना चाहिए। इसके अलावा इंजेक्शन थेरेपी दी जाती है। इंजेक्शन थेरेपी दो तरह की होती है जिसे घुटनों में दिया जाता है। पहला विस्को सप्लीमेंटेशन और दूसरा लोकल स्टेरॉयड। विस्को सप्लीमेंटेशन चिकनाई बढ़ाने वाले होते हैं। घुटना 50% से कम घिसा है तो यह दिया जाता है, जिसका असर कुछ महीने से लेकर कुछ साल तक रहता है। इसके रिजल्ट मरीजों पर अलग-अलग होते हैं और लोकल स्टेरॉयड दर्द कम करता है और इसका कोई नुकसान भी नहीं होता और असर कुछ महीनों से लेकर साल भर तक हो सकता है। इसके अलावा अर्थराइटिस के इलाज में पीआरपी तकनीक भी इस्तेमाल की जाती है। पीआरपी यानी प्लेटलेट रिच प्लाज्मा तकनीक। इस तकनीक में मरीज के ब्लड से प्लेटलेट निकालकर तकलीफ वाले हिस्सों में डाला जाता है। इसके अलावा सर्जरी भी की जाती है और सर्जरी दो तरीके की होती है। पहला माइनर जिसे आर्थ्रोस्कोपी और दूसरा मेजर जिसे नी रिप्लेसमेंट कहते हैं। माइनर यानी आर्थ्रोस्कोपी सर्जरी लेप्रोस्कोपिक होती है और यह परमानेंट नहीं होती। इसमें जोड़ों की सफाई की जाती है या मांस फटने जैसी समस्या का हल किया जाता है। मरीज 24 घंटे या एक ही दिन में घर जा सकता है। और दूसरे तरीके की सर्जरी है मेजर सर्जरी यानी नी रिप्लेसमेंट, जिसके बारे में हम वीडियो के दूसरे भाग में बात करेंगे। और आइए अब बात करते हैं अर्थराइटिस के आयुर्वेदिक इलाज के बारे में। आयुर्वेद में अर्थराइटिस के लिए पंचकर्म थेरेपी दी जाती है। इसमें भी जानुबस्ती खास तौर पर असरदार है। इसमें घुटने पर एक प्रकार का घेरा बनाकर प्रकृति के मुताबिक तेल डालते हैं। इससे घुटने को चिकनाई मिलती है। इसके अलावा रासनाद गुगुल, योगराज गुगुल आदि भी काफी फायदेमंद हैं। इसके अलावा यूरिक एसिड से होने वाले अर्थराइटिस के लिए मंजिष्ठादि क्वाथ और किशोर गुगुल फायदेमंद हैं। तो गठिया में वासुका श्वेत असरदार है। पोटली थेरेपी में अलग अलग जड़ी बूटियों की पोटली बनाकर उसमें तेल डालकर सिकाई की जाती है। महानारायण, महामास या तिल के तेल से मालिश भी खासी असरदार होती है। सुबह शाम 15-15 मिनट आपको इसको करना चाहिए। सोने से पहले रोजाना एक चम्मच त्रिफला चूर्ण गुनगुने पानी के साथ लेने से शरीर के दोष बैलेंस रहते हैं और गर्म पानी से सिकाई करना अर्थराइटिस में काफी फायदेमंद है, जो कि आयुर्वेद में किया जाता है। आयुर्वेद के अलावा होम्योपैथिक उपचार भी किया जाता है। होम्योपैथी में किसी बीमारी की कोई एक पेटेंट दवा नहीं होती, बल्कि डॉक्टर लक्षणों के आधार पर दवा देते हैं। आर्थराइटिस में जो दवाएं आमतौर पर दी जाती हैं उनमें प्रमुख हैं आर्निका, रूटा, sulphur, rhus tox, causticum, bryonia और कैलकेरिया कार्ब इत्यादि। तो आज के वीडियो में बस यहीं तक, और हमें उम्मीद है कि यह वीडियो आपको अर्थराइटिस की समस्या को समझने और उसके इलाज में मददगार साबित होगा। इस विषय से संबंधित अपने प्रश्नों और सुझावों को आप कमेंट करके हम तक पहुंचा सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।